शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। गुरुवार को दिग्रस कोविड केयर से 3 और यवतमाल से 16 पॉजिटिव रिपोर्ट के चलते तहसील में इस वक्त corona मरीजों का आंकड़ा 54 से बढ़कर 73 हो चुका है। आज शहर के कोविड केयर में रैपिड एंटीजन टेस्ट से प्राप्त नतीजों में 3 रिपोर्ट्स पॉजिटिव आई है। इस संदर्भ में कोविड केयर के मैनेजर डॉक्टर अभय गोविंदवार ने INBCN को जानकारी देते हुए कहा कि आज शाम तक हाथ आई पॉजिटिव रिपोर्ट्स की कुल संख्या 19 है, जिसमें एक निजी अस्पताल के 2 कर्मचारी सहित एक अन्य व्यक्ति का समावेश है। इसी तरह दोपहर में यवतमाल से प्राप्त 16 पॉजिटिव रिपोर्ट्स में शहर के छत्रपति शिवाजी चौक परिसर के 13 और रमाई नगर के 3 लोगों का समावेश है। आज 19 रिपोर्ट पॉजिटिव आने से कल तक एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या 54 थी, जो बढ़कर 73 हो चुकी है। गौरतलब है कि आज कोविड केयर से जहां 3 रिपोर्ट्स पॉजिटिव आई, वहीं लगभग 25 लोगों के स्वैब टेस्ट की रिपोर्ट निगेटिव आई है। हाल ही में लगातार जारी बंद की स्थिति से दिग्रस शहर मार्केट, कारोबार और रोजगार अस्त व्यस्त हो चुका है। पॉजिटिव मामलों में लगातार गिरावट के चलते प्रशासन और जनता की परेशानी काफी कम हो चली थी। अभी corona से बड़ी उलझनें कम होने ही लगी थी कि दोबारा corona विषाणु ने तेज रफ्तार से संक्रमण की गति बढ़ा दी है, जिस वजह से दिन ब दिन बढ़ रहे corona पॉजिटिव मरीजों की संख्या से अब दोबारा प्रशासन और जनता की किरकिरी बढ़ने का अंदेशा है।